नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का UP Utkarsh के इस ऑनलाइन मंच पर। मैं SP Shukla आप सभी प्यारे प्यारे साथियों का स्वागत, वंदन एवं कोटि कोटि अभिनंदन करता हूं। आप सभी भावी शिक्षकों का बहुत बहुत स्वागत है, वंदन है, कोटि कोटि अभिनंदन है। मेरे विद्यार्थियों, बहुत सारे विद्यार्थियों के बहुत सारे भ्रम थे, बहुत सारे क्वेश्चंस थे, बीएड को सम्मिलित किया जाएगा कि नहीं इस सत्ताईस हज़ार सात सौ तेरह के पोस्ट में, बीटीसी या जो है डीएलएड बीएलएड वाले ही केवल मान्य होंगे। तो पहली चीज़ तो बच्चे आप ये ध्यान दो, अगर जो सरकार का आदेश है अगर हम उसकी प्रतिलिपि से देखें, ये भर्ती मुख्यतः अड़सठ हज़ार पाँच सौ पुरानी भर्ती है बच्चे। अगर हम इस पुरानी भर्ती की प्रक्रिया की बात करें, वो भी दो हज़ार अठारह की भर्ती बच्चे, तो दो हज़ार अठारह में इसी भर्ती में जो शेष पोस्ट रह गए हैं सत्ताईस हज़ार सात सौ तेरह पोस्ट, जो लगभग सत्ताईस हज़ार सात सौ तेरह पोस्ट की बात की जा रही बच्चे, उस टाइम ऐसा कुछ नहीं था कि बीएड को हटाया गया था। उस टाइम बीएड भी था, बीटीसी भी थी और डीएलएड भी था और इसके बाद बच्चे बीएलएड भी था। तो ये सभी आपके उस टाइम थे, लेकिन अभी ऐसा कोई उल्लेख नहीं मिला है। जैसे कि बस इतना कहा गया है कि दो माह के अंतर, दो माह के अंदर पेपर कराने की बात कही गई है, यानी साठ दिन के अंदर पेपर कराने की बात की गई है। और वर्तमान स्थिति तो आप जानते ही हो बच्चे कि बीएड को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर रखा गया है ना, अभी तो वर्तमान समय में बाहर रखा गया है बच्चे। तो बहुत सारे लोग जो है अपने बैच प्रमोशन के चक्कर में परेशान हैं, कोचिंग संस्थान है अभी से बैच चलाने की बात कर रहे हैं। ठीक है, बैच चलाओ, चलाना पड़ेगा ही, समय आएगा बच्चा तो पढ़ेगा ही जो है। लेकिन हमें लगता है भी पहले विद्यार्थियों के लिए बात करने की ज़रूरत है, सभी को एकजुट होने की ज़रूरत है, क्योंकि संघ में बल होता है। इन विद्यार्थियों से ही हमारी रोजी और रोटी चलती है। तो आप सभी शिक्षक समुदाय के शिक्षण संस्थान को पहले, और वास्तव में जायज़ भी, ऐसा नहीं कि हम आ, ये कह रहे हैं कि नहीं गलत है, बिल्कुल जो चीज़ें सार्थक हैं, जो होनी चाहिए उसी पर हम बातें करें, उसी मुद्दे पर बातें करें। तो अभी का मौका, मुद्दा ये नहीं होना चाहिए कि नहीं चलो हम अगले सप्ताह से बैच चला दिए, ये बैच चल गया, इतना प्रमोशन, ये अभी ये बातें करना उचित नहीं है। हाँ ठीक है, चलाना तो पड़ेगा ही बच्चे, आज नहीं तो दो दिन चार दिन बाद ही सही, लेकिन चलेगा तो है ही बैच। लेकिन अभी की जो ज़रूरत है बच्चे, आपको पता है पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस भी है। क्या है बच्चे, 5 सितंबर शिक्षक दिवस है और आपको पता है कि प्रयागराज में एक विशाल धरना प्रदर्शन होने जा रहा है समूहों बच्चों का। तो ऐस बच्चे, मैं तो चाहूँगा कि ये धरना जो प्रयागराज में, उत्तर प्रदेश प्रयागराज में होने जा रहा है, बहुत शांतिपूर्ण तरीके से आप बच्चे करें। हम सभी शिक्षक समुदाय आप बच्चों के साथ हैं। मैं पर्सनली आपसे बच्चे कहता हूँ, मैं आपके साथ हूँ। जिस तरीके से आपको हमारी आवश्यकता पड़े, हम हर एक तरीके से आप सभी विद्यार्थियों के साथ हैं, क्योंकि आप बच्चों से ही हमारी पहचान है, संस्थान की पहचान है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ बच्चे, बात आती है यूपी टेट और सुपर टेट को लेकर के कि पहले यूपी टेट का एग्ज़ाम होना चाहिए या पहले सुपर टेट का होना चाहिए। मैं आप बच्चों से एक बात बता दूं, अब जो भर्ती प्रक्रिया को 60 दिन में पूरा करने की बात कही गई है, अगर उस मुद्दे को देखें, उस बात पर चर्चा करें, तो 60 दिन में क्या यूपी टेट और सुपर टेट दोनों कराया जा सकता है क्या? लास्ट टाइम यूपी टेट का जो एग्जाम हुआ है बच्चे, वो 2021 में हुआ था। कब? 2021 में। लेकिन वास्तव में 2021 में जो पेपर हुआ था, ये 2020 का ही जो है बच्चे पेपर था, यानी 2020 का जो पेपर निरस्त हो गया था, कैंसिल हो गया था, उसी पेपर को 2021 में कराया गया है। यानी आप जोड़ लो, 20 से ही जो बच्चे बीएड किए हुए हैं, जो बीटीसी किए थे, जो डीएलएड किए हैं, जो बीएलएड किए हैं, उन्होंने कहीं से कहीं किसी प्रकार से टेट का एग्ज़ाम नहीं दिया है। अब वो टेट का एग्ज़ाम ही नहीं दिए हैं, सुपर टेट में वो बैठने नहीं पाएंगे। तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को सबसे पहले इस बात को भी मानना चाहिए। हम ऐसा नहीं कि बच्चे हम आपके खिलाफ हैं, इससे कंपटीशन बढ़ जाएगा। कंपटीशन तब भी था, आज भी है, कल भी रहेगा। हम इससे भी बहुत खुश होते हैं कि चलो अगर हमारा एक छोटा भाई है वो रोज़गार युक्त हो जाएगा तो कम से कम जो बेरोज़गारी का आलम है वो ख़त्म हो जाएगा, जो भीड़ का हिस्से में वो भी बने रहेगा वो तो दूर हो जाएगा। इसलिए बच्चे इसमें किसी प्रकार का आपत्ति नहीं, हमें सहर्ष स्वीकार करना चाहिए। हम खाएँ या हमारा भाई खाए, छोटा भाई खाए, बड़ा भाई खाए, हम उसमें भी प्रसन्न हैं। हाँ, लेकिन अगर नियमतः देखा जाए तो बच्चे यूपी टेट का पेपर 2020, आप सोचो 21, 22, 23 और 24 भी जाने को है, यानी चार साल हो गए हैं। इन चार वर्षों की अगर कहानी देखो, बीएड, बीटीसी, डीएलएड करते समय जो प्राइवेट कॉलेज होते हैं या जो भी मानक पर आधारित जो है यूनिवर्सिटियां होती हैं, बच्चों से कितने वसूलते हैं। बच्चा प्रयागराज का है, पेपर देने बनारस जाता है, कानपुर जाता है, प्रतापगढ़ जाता है, सुल्तानपुर जाता है, कौशाम्बी जाता है, बच्चा पढ़ यहाँ रहा है, वहाँ पेपर देने जाता है। भाड़ा जोड़ लो आप बच्चे, बीएड बीटीसी करने के लिए पचासों हज़ार रुपये दे देता है एक मुफ्त, उसको जोड़ लो बच्चे। और साथ ही साथ घूस, हर बार परीक्षा में ये पेपर है, वो पेपर है, ये सेशनल है, वो सेशनल है, ये सेमेस्टर है, वो सेमेस्टर है, तो भैया जो है नहीं आ रहे हो, कई बार तो नहीं आ रहे हो, कहते हैं ना अटेंडेंस सीट लगेगी, अटेंडेंस के लिए ढाई हज़ार रुपये बच्चों से हर सेमेस्टर का ले लिया, पाँच पाँच दस दस हज़ार रुपये फर्जी। बच्चा सोचो कि जो बेरोजगार है, जिसके पास पैसा नहीं है, उसकी कीमत समझो। सरकार इस पर क्यों ध्यान नहीं देती? बच्चा इसलिए ध्यान नहीं देती कि हम आप भी गलत हैं, हमको आपको भी लगता है चलो हम यहाँ पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ लेते हैं, वहाँ ऐसे हो जाए। भाई अगर देखो गलत करने वाला तो गलत है ही है, लेकिन गलत सह रहे हो तो यह भी तो गलत है। ऐसा नहीं है कि एक दो यूनिवर्सिटियां कर रही हैं या एक दो कॉलेज कर रहे हैं, सबकी वही हाल है, सब गंगा नहाए पड़े हैं, जितना बच्चों से पा रहे हैं उतना लूट ले रहे हैं। और यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर वगैरह हैं, जो मतलब यूनिवर्सिटी चला रहे हैं, जो आपके मान लीजिए कॉलेज वगैरह हैं, उनसे पूछिए, प्रधानाध्यापक से, वहाँ के वहाँ की स्टाफ से बात करिए ना, उनको लगता है देख कर ये बहुत बड़े प्रोफेसर होंगे। दस हज़ार, बारह हज़ार, अठारह हज़ार रुपये कमाने वाला आपकी कीमत ही नहीं करता। आप जाते हो ऐसा रिया के करता है जैसे भैया जो है पूछो मत, बीएचयू और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर साहब बैठे हैं, उनसे जाके बच्चा इस तरीके से व्यवहार उनका होता है। तो इस पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है बच्चे। हम गलत के खिलाफ हमेशा आवाज़ उठाएं और यही हमारी मानकता है। और शिक्षक का मतलब ये बच्चे, शिक्षा में वो पावर है, वो गुण है। हम अगर गलत करेंगे तो चीज़ें गलत हो जाएंगी, तो उनके खिलाफ भी चीज़ें उठानी है। आज का मुद्दा नहीं है, हमेशा का मुद्दा रहा है बच्चे। आप देख लो, आप बच्चे बताओ अपनी जीवन खुद ही बताना, जिन्होंने बच्चे बीएड किया होगा, बीटीसी किया होगा, मैं जो बातें बता रहा हूँ क्या गलत बता रहा हूँ? जरूर अपनी कहानी भी बताना, लोग सुनेंगे कि हाँ मैंने ऐसे कैसे बोल दिया, मैं सही बोला कि नहीं बोला बच्चे। तो पहले यूपी टेट वैसे आना चाहिए, फिर सुपर टेट। हाँ सुपर टेट अगर आता है बच्चों तो मैं आपको बता दूं पूरे प्रयागराज की एक सबसे सर्वश्रेष्ठ टीम उत्कर्ष के पास है। चाहे मैथ्स की फैकल्टी देख लो, चाहे आप बच्चे पाँच नंबर की Reasoning आती Reasoning देख लो, चाहे आपका बच्चे संस्कृत आता है, अनिवार्य संस्कृत आता है, दस क्वेश्चन संस्कृत की बात कर लो, Hindi के लिए मैं आपके बीच में हूँ ही, सीडीपी यानी चाइल्ड डेवलपमेंट की बात कर लो, या दूसरे विषय की सबसे पुरोधा सशक्त टीम है। और हमारे यहाँ जो बैचें चले हैं बच्चे, उन बच्चों से आप पूछो, चार से पांच बैचें चले थे जब से बीएड को बाहर किया उसके बाद से जो है बैच नहीं चले जो है, लेकिन उसके पहले उन बच्चों से पूछो, एक एक बच्चा आपको फीडबैक बता देगा कि हाँ उत्कर्ष की क्या गुणवत्ता रही है। मैं कह रहा हूँ, पूरे विश्वास से कह रहा हूँ, जो सशक्त टीम, वो दुनिया चाहे जो कहे मेरे यहाँ ये है वो है, दुनिया इतना सिलेक्शन, बहुत सारे सिलेक्शन ही गिनाने लगेंगे, हमारे यहाँ इतना सिलेक्शन, अरे कहाँ से सिलेक्शन, क्वालिफाइंग एग्जाम है यूपी टेट का जो आप सिलेक्शन गिना दे रहे हो, गिनाने वाले मेरे भैया लोग।
ऐसा नहीं सब सेलेक्ट होते हैं। 80 परसेंट बच्चा सेलेक्ट होता है, उसको गिना रहे हैं, देखो हमारे यहाँ से हजारों सिलेक्शन। मेरे बच्चा हजारों सिलेक्शन उसमें नहीं, हजारों सिलेक्शन भर्ती में कराओ, वो सिलेक्शन माना जाता है। बाजार केवल मत बनाओ, बाजार चलाओ, लेकिन केवल बाजार चलाओगे ये अच्छा नहीं है मेरे प्यारे सभी जो भी शिक्षण संस्थान हैं, जो भी कोचिंग के डायरेक्टर वगैरह हैं, जो भी हैं, इन बात को ध्यान दो। सभी की बाजार चलेगी तो आपकी भी चलेगी, लेकिन बाजार ही अकेले चलाओगे तो बच्चे को कितने दिन बेवकूफ़ बनाओगे? और बच्चा बेवकूफ़ थोड़ी है, बच्चा सब जानता है। एक बार आप बरगला लोगे, दो बार बरगला लोगे ना, उसके बाद क्या स्थिति होगी। और ऐसे लोगों की ही स्थिति आप देख लो आज मार्केट में, जो लोगों को बेवकूफ़ बना बना के जो है चूतिया बना के करते थे, उनकी क्या स्थिति है। लेकिन फिर भी बच्चे को इतना भौकाल बना देते हैं ना, लगता है बच्चों ये गुरु नहीं भगवान है, लगता है कोचिंग नहीं, ये पूरा का पूरा पेपरवा खान है। मेरे भैया कुछ नहीं, आज के समय में गुणवत्ता देखो, टीचर की एबिलिटी, क्वालिटी चेक करो, केवल बातों में मत जाओ मेरे प्यारे बच्चे। ठीक है, ऑनलाइन सबसे शिक्षा हो गया तब से लोगों के लिए बड़ा आसान हो गया। भौकाल बनाओ, आज एडसेंस लगाओ, वीडियो वायरल करा लो, खूब बच्चा वायरल दिखा लो, बच्चा उसी को देख, अरे बाप रे इस पे तो इतना है, ये तो बहुत बड़ा टीचर है, बड़का टीचर है मेरे बच्चा। बड़का और छोटका पर मत जाओ। हम सभी भी आपके बच्चों के लिए आएंगे, लेकिन तब जब पूरी तरीके से बच्चे प्रशासन की सरकार की तरफ से ये बात आश्वस्त हो जाएगी और जिस पर बच्चे पूरी तरीके से मानक पर तैयार हो जाओगे, उसके बाद से हम बैच की बात कहेंगे। उसके पहले कोई बैच की नहीं, अभी बैच नहीं, अभी बच्चों का पहले और पहले न्याय मिलना चाहिए और उसी के साथ हम सभी हैं प्यारे बच्चे। ठीक है, और भी जो आपके सुझाव होंगे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उस सुझाव पर अपनी प्रतिक्रिया लेकर आएंगे। आज के लिए इस सेशन में इतना ही। Thanks for watching, all the best, take care all of you.